मेरे प्यारे देश स्वासियों, आज 25 सितंबर को देश के प्रखर मानवताबादी, चिंतक और महान सपूद, दिन दैल उपायजी का जन्म दिन मनाये जाता है। किसी भी देश के युवा जैसे जैसे अपनी पहचान और गवरों पर गर्व करते हैं, उन्हें अपने मौलिक विचार और दर्शन उतने ही आकरशित करते हैं। दिन दैल जी के विचारों की सबसे बड़ी खुबी यही रही है। उन्होंने अपने जीवन में विश्व की बड़ी बड़ी उतल पूतल को देखा था। वो विचार धारों के संगर्सों के साक्षी बने थे। इसलिए उन्होंने एकात्म मानव दर्शन और अंतियुदय क एक विचार देश के सामने रखा जो पूरी तरह भारतिय था। दिन दैल जी का एक आत्म मानव दर्शन एक ऐसा विचार है जो विचार धारा के नाम पर द्वन्त और दुराग्र से मुक्ति दिलाता है। उन्होंने मानव मात्र को एक समान मानने वाले भारतिय दर्शन को फिर से दुनिया के सामने रखा हमारे सास्त्रों में कहा गया है आत्मबत सर्वभूत एशू अर्था हम जीव मात्र को अपने समान माने अपने जैसा व्यहवार करें आधुनिक सामाजिक और राजनेतिक परिप्रेक्ष में भी भारतिय दर्शन कैसे दुनिया का दिन्दैल जी ने हमें सिखाया एक तरह से आज़ादी के बाग देश में जो हिन भावना थी उससे आज़ादी दिलाकर उन्होंने हमारी अपनी बहुदिक चेतना को जागरत किया वो कहते भी थे हमारी आज़ादी तभी सार्थक हो सकती है जब वो हमारी संस्कृती और पह प्रचान की अभीवक्ति करें इसी विचार के आधार पर उन्होंने देश के विकास का वीजन निर्मित किया था दिन्दैल उपाद्य जी कहते थे कि देश की प्रगति का पैमाना अंतिम पायदान पर मौजूद व्यक्ति होता है आज हादी के अमरित काल में हम दिन्दैल को जितना जानेंगे उनसे जितना सिखेंगे देश को उतना ही आगे लेकर जाने की हम सब को प्रेणा मिलेगी मेरे प्यारे देश्वासियों आज से तीन दिन बाद यानि 28 सितंबर को अमरित महा रहा है इस दिन हम भारत मा के वीद सपूत बगत सींजी की जैनती मनाएंगे बगत सींजी की जैनती के ठीक पहले उन्हें स्रद्धानली स्वरूप एक महत्वपुन नेने किया है यह तह किया है कि चंडिगर्ट एरपोर्ट का नाम अब शहीद बगत सींजी के नाम पर रखा जाएगा इसकी लंबे समय से प्रतिक्षा की जा रही थी मैं चंडिगर्ट पंजाब हर्याना और देश के सभी लोगों को इस नेने की बहुत बहुत बदाई देता हूँ साथ्यों हम अपने स्वतंत्रता सेनानियों से प्रेना ले उनके आदर्शों पर चलते विए उनके सपनों का भारत बनाएं यही उनके प्रति हमारी सरधांजली होती है शहीदों के समारक उनके नाम पर स्थानों और स्थानों के नाम हमें कर्तव्य के लिए प्रेणा देते हैं अभी कुछ दिन पहले ही देश ने कर्तव्य पत पर नेता जी सुभाचंदर बोश की मुर्तिकी स्थापना के जरीए भी ऐसा ही एक प्रयास किया है और अब शहीद बगत्सी के नाम से चंडिगड एरपोर्ड का नाम इस दिशा में एक और कदम है मैं चाहूंगा अमरित महोत्सव में हम जिस तरह स्वतनत्रता सेनानियों से जुड़े विशेस अवसरों पर सेलिबरेट कर रहे हैं उसे तरह 28 सितंबर को भी हर युवा कुछ नया प्रयास अवश्य करें वैसे मेरे प्यारे देशवाशियों आप सभी के बास 28 सितंबर को सेलिबरेट करने की एक और वज़े भी है जानते हैं क्या है मैं जरिब दो शब्द कहूंगा लेकिन मुझे पता है आपका जोश चार गुना जादा बढ़ जाएगा ये दो शब्द है सर्जिकल स्ट्राइक बढ़ गया न जोश हमारे देश में अमरित महोत्सव का जो अभियान चल रहा है उन्हें हम पूरे मनोयोग से सलिबरेट करे अपनी खुशियों को सब के साथ साजा करे मेरे पहरे देश वासियों कहते हैं जीवन के संगर्सों से तपे हुई व्यक्ति के सामने कोई भी बाधा टिक नहीं पाती अपनी रोज मर्रा के जिन्दगी में हम कुछ ऐसे साथियों को भी देखते हैं जो किसी ना किसी सारिलिक चुनोती से मुकाबला कर रहे हैं बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो यहां तो सुन नहीं पाते या बोलकर अपनी बाद नहीं रख पाते ऐसे साथियों के लिए सबसे बड़ा संबल होती है साइन लेंग्वेज लेकिन भार्षों से एक बड़ी दिक्कत ये थी कि साइन लेंग्वेज के लिए कोई स्पस्ट हावभाव ताय नहीं थे स्टेंडर्स नहीं थे इन मुश्किलों को दूर करने के लिए ही वर्थ 2015 में इन्जियन साइन लेंग्वेज रिसर्च एन ट्रेनिंग सेंटर के स्थापना कुई है के सांस्थान अब तक दस हजार वर्ड्स और एक्स्परेशन्स की डिक्षनेरी तयार कर चुका है दो दिन पहले यानि 23 सितंबर को साइन लेंग्वेज डे पर कई स्कुली पारक्रमों को भी साइन लेंग्वेज में लौज किया गया है साइन लेंग्वेज के तैस स्टांडर को बनाय रखने के लिए राष्ट्रिय सिक्षा निती में भी काफी बल दिया गया है साइन लेंग्वेज जो डिक्षनेरी बनी है उसके वीडियो बना कर भी उनका निरंतर प्रसार किया जा रहा है YouTube पर कई लोगों ने, कई संस्थानों ने Indian Sign Language में अपने चैनल शुरू कर दिये हैं यानि 7-8 साल पहले Sign Language को लेकर जो अभियान देश में प्रारम्भ हुआ था अब उसका लहाब लाखों मेरे दिव्यान भाई बहनों को होने लगा है हर्याना के रहने वाली पूजा जी तो Indian Sign Language से बहुत खुश है पहले वो अपने बेटे से ही संबाद नहीं कर पाती थी लेकिन 2018 में Sign Language की ट्रेनिंग लेने के बाद मा बेटे दोनों का जीवन आसान हो गया है पूजा जी के बेटे ने भी Sign Language सिखी और अपने स्कूल में उसने स्टोरी टेलिंग में प्राइज जीत कर भी दिखा दिया इसी तरह टिंका जी की 6 साल की एक बिटिया है जो सुन नहीं पाती है टिंका जी ने अपनी बेटी को Sign Language का कोर्स कराया था लेकिन उन्हें खुद Sign Language नहीं आती थी इस वज़े से वो अपनी बच्ची से कॉम्निकेट नहीं कर पाती थी अब टिंका जी ने भी Sign Language की ठेनी ली है और दोनों मा बेटी अब आपस में खूब बाते किया करती है इन प्रयासों का बहुत बड़ा राव किरला की मंजुजी को भी हुआ है मंजुजी जन्म से ही सुन नहीं पाती है इतना ही नहीं उनकी परेंट की जीवन में भी यही स्थिती रही है ऐसे में साइन लेंग्वेज ही पूरे परिवार के लिए समवात का जड़िया मनी है अब तो मंजुजी खुद ही साइन लेंग्वेज की टीशेट बनने का भी फैसला दे लिया है साथियों मैं इसके बारे में मन की बात में इसले भी चर्चा कर रहा हूं ताकि इंजियन साइन लेंग्वेज को लेकर एवेर्नेस बढ़े इससे हम अपने दिव्यां साथियों की अधिक से अधिक मदद कर सकेंगे भाव यर्बानों कुछ दिन पहले मुझे ब्रेल में लिखी हैम कोस की एक कॉपी भी में हेम कोस असमिया भाषा की सबसे पुरानी डिक्सनरिज में से एक है यह 19-वी स्थाबदी में तयार की गई थी इसका संपादन प्रख्याद भाषा भी हेम चंद्रबर्वाजी ने किया था हेम कोस का ब्रेल एडिशन करीब 10,000 पन्नों का है और यह 15 वल्यूम से भी अधिक में प्रकाशिर होनी जा रहा है इसमें एक लाग से भी अधिक शब्दों का अनुवाद होना है मैं इस संबेदन चिल प्रयास की बहुत सराना करता हूँ इस तरह के हर प्रयास दिव्यां साथियों का कौश्वा मदद करते हैं आज भारत पारा स्पोर्ट में भी सफलता के परचम लहरा रहा है हम सभी कई टूर्नामेंट्स में इसको साक्षी रहे हैं आज कई लोग ऐसे हैं जो दिव्यांगों के बीच फिटनेस कल्चर को जमिनी स्थर पर भढ़ावा देने में जुटे हैं इससे दिव्यांगों के आत्मिश्वास को बहुत बल मिलता है मेरे प्यारे देश्वास्यों मैं कुछ दिन पहले सूरत की एक बिटिया अन्वी से मिला अन्वी और अन्वी के योग से मेरी वो मुलाकात इतनी यादगार रही है कि उसके बारे में मैं मन की बात के सभी सूरताओं को जरूर बताना चाहता हूँ साथियो अन्वी जन्म से ही डाउन सिंड्रॉम से पीडित है और वो बच्पन से ही हार्ट की गंभीर बिमारी से भी जूजती रही है जब वो केवल तीन महने की थी तभी उसे ओपन हार्ट सलजरी से भी गुजरना पड़ा इन सब मुश्किलों के बावजूद न तो अन्वी ने और नहीं उसके माता पिता ने कभी हार मानी अन्वी के माता पिता ने डाउन सिंड्रॉम के बारे में पूरी जानकरी खटा की और फिर ताई किया कि अन्वी की दूसरों पन दिरफ़ता को कम कैसे करेंगे उन्होंने अन्वी को पानी का ग्लास कैसे उठाना जूते के फिते कैसे बांदा कपड़ों के बटन कैसे लगाना ऐसी छोटी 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 चीजे सिखाना शुरू किया कौन सी चीज की जग कहा है, कौन सी अच्छी आधते होती हैं, इस सब कुछ बहुत धैरिय के साथ उन्होंने अनवी को सिखाने की कोशिश की, बिटिया अनवी ने जिस तरह सिखने की इच्छा सक्ति दिखाई, अपनी प्रतिभा दिखाई, उससे उसके माता पिता को भी थी कि अनवी अपने दो पैर पर भी खड़ी नहीं हो पाती थी, ऐसी परिस्तिती में उनके माता पिताजी ने अनवी को योग सिखने के लिए प्रेरित किया, पहली बार जब वो योग सिखाने वाली कोश के पाक गई, तो वे भी बड़ी दुविधा में थे कि क्या ये मास तुम बच्ची योग कर पाएगी, लेकिन कोश को भी शायद इसका अंदाजा नहीं था कि अनवी किस मिट्टी की बनी है, वो अपनी मा के साथ योग का अभ्यास करने लगी और अब तो वो योग में एक्सपर्ट हो चुकी है, अनवी आज देश भर के कामपुटिशन में ह आखमसाथ किया, अनवी के माता पिता ने मुझे बताया कि योग से अनवी के जीवन में अदभूत बरलाव देखने को मिला है, अब उसका सेल्फ कॉन्फिड़नस गजब का हो गया है, कि फिजिकल हेल्थ में भी सुधार हुआ है, और दवाओं की जरूरत भी कम होती चली आ रही है, मैं चाहूंगा कि देश विदेश में मौझूद मन की बात के सुरोता अनवी को योग से हुए लाप का विज्ञानिक अध्यान कर सके, मुझे लगता है कि अनवी एक बढ़िया केस्टरी है, जो योग के सामर्थ को जाचना परखना चाहते हैं, ऐसे विज्ञान अनवी को ने आगे आ करके अनवी की इस सफ़ता पर अध्यान करके योग के सामर्थ से दुनिया को परिचित करना चाहिए, ऐसी कोई भी रिसर्च, दुनिया भर में दाउन सिंड्रॉम से पीडि बच्चों की बहुत मदद कर सकती हैं, दुनिया अब इस बात को स्विकार क कर चुकी है कि फिजिकल और मेंटल वेलनेस के लिए योग बहुत ज्यादा कारगर है, विशेशकर डायविटीज और ब्लड प्रेसर से जूड़ी मुश्किलों में योग से बहुत मदद मिलती हैं, योगी की ऐसी ही शक्ति को देखने हुए 21 जून को सेंटराज